Dosto aajki is video में बताऊंगा कि किसी भी mobile me play store id kaise bana सकते हैं, कैसे क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को पूरा देखिएगा, इसकी बिल्कुल मत कीजिएगा। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे जो भी वीडियो हम बनाएं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों play store को ओपन कर लेना है। दोस्तों play store ओपन हो जाएगा। दोस्तों अगर आप play store पर पहली बार आईडी बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर साइन इन लिख के आएगा। दोस्तों अगर आप दूसरी आईडी बनाना चाहते हैं उसके लिए आपको इस लोगो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको इस तीर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने नया ऑप्शन ओपन हो जाएगा। दोस्तों उसके बाद आपको ऐड अनदर अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको अपना पैटर्न को ओपन करना है। दोस्तों आपके सामने साइन इन का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। दोस्तों उसके बाद आपको क्रिएट अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको फॉर my personal use वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम को टाइप करना है। दोस्तों हम टाइप कर देते हैं। दोस्तों उसके बाद आपको अपना लास्ट नेम टाइप करना है। दोस्तों लास्ट नेम टाइप करने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपके सामने बेसिक इन्फॉर्मेशन नाम से नया पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ और जेंडर को फिल करना है। दोस्तों हम अपना डेट ऑफ बर्थ फिल कर देते हैं। दोस्तों डेट ऑफ बर्थ को फिल करने के बाद आपको जेंडर को फिल करना है। दोस्तों हम जेंडर को फिल कर लेते हैं। दोस्तों जेंडर को फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर तीन ईमेल आईडी शो कर रहा है। जो भी ईमेल आईडी आपको आसान लगे, अच्छा लगे, आपको उसे सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों हम सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपके सामने क्रिएट ए स्ट्रॉन्ग पासवर्ड नाम से नया ऑप्शन ओपन हो जाएगा। दोस्तों आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड को फिल कर देना है। दोस्तों हम अपना पासवर्ड फिल कर देते हैं। दोस्तों पासवर्ड को फिल कर देने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद अगला ऑप्शन ओपन हो जाएगा ऐड फ़ोन नंबर का। दोस्तों उसके बाद आपको नीचे चले आना है। उसके बाद आपको यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों फिर एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा, आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको नीचे चले आना है। उसके बाद आपको I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा play store id बन के तैयार हो गया है। दोस्तों आप इसी तरह से बहुत ही आसानी से किसी भी mobile me play store id बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। दोस्तों हमें आशा है कि आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और अगर यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।